हेलो गाइज, गूड मॉर्निंग अल आफ यू, वेलकम तु दिस सेशन उन यूटूब चैनल बियोलोजी टीजिंग सेंटर, यूवर एजुकेटर डॉक्टर अखेली शुरकुमार, आज की सिशन में हम लोग मुखिरूप से प्लांट किंग्डम्स से रिलेटेड, कुछ पिकुलियर, लार्जेस्ट एंड अस्मोलेस्ट कंसेप्ट्स के बारे में देखेंगे, अस्मोलेस्ट लीव, लार्जेस्ट लीव, अस्मोलेस्ट सीड इस तरह से कुछ हैं जो बहुत ही इंपोर्टेंट्स है, और मुखे रूप से किसी भी competitive exams and need for need, nursing and other medical courses के लिए important होता है, तो कुछ इस प्रकार है, तो हम देखते हैं, नमबर वन, लार्जेस्ट फंगस, जो इसका है, अग्जी अस्पोरस नोविली सेसी मस, नमबर टू, लॉंगेस्ट इनफलोरिशन्स, तो इसका जवाब है, एमोर्फो फाइलस, जिसको हम लोग हिंदी में जमीकन्द या बोलचाल में ओल बोलते हैं, तो इसका सबसे लार्जेस्ट इनफलोरिशन्स होता है, अगला नमबर, दा स्मोलेश्ट एंजिवस्पर्म, तो लेमना, अगला नमबर, तोलेश्ट एंजीवस्पर्म, उकलेप्तस, स्मॉलेस्ट जिम्नोस्पर्म तो जामिया लार्जेस्ट फर्म एल्षो फिला नेक्स्ट लार्जेस्ट एंज्योस्पर्मिक सीड लोडवाईश्या नेक्स्ट लार्जेस्ट एंज्योस्पर्मिक फ्लावर वॉल्फिया नेक्स्ट लार्जेस्ट एंज्योस्पर्मिक लीव्स विक्तोरिया रेजिया नेक्स्ट लार्जेस्ट लीव रैफिया next biggest fruit tolodovicia next smallest cell to mycoplasma ppology से कहा जाता है largest egg cell psychus next biggest ovule psychus next lightest timber जो सबसे हलकी लकड़ी होती है ochroma next smallest briophyte eupsis next smallest cell organelle without a membrane ribosomes largest moss fontanelis next largest cactus cirrus next longest style तो है जीया मेज जिसे मेज बोलते हैं मकई next number longest pollen grain mirabilis तो इस तरह से कुछ पिकुलियर्स plant kingdoms में पाए जाते हैं जो आपका smallest and largest के रूप में होते हैं, जो plant kingdom के लिए बिलकुल एक नए तरह का concept है, जिसे याद रखना चाहिए, तो आज की session में इतना ही, और अगर वीडियो पशंद है, तो आप इसे like करेंगे, और ये learners हैं, तो इस channel को निश्चित रूप से subscribe करेंगे, और अपने friends and classmates के बीच, share अवश्य करेंगे, Thank you. झाल मलेक, Rebecca